नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 5 दिसंबर 2022 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूँ। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। सुबह के समुचित पंचांग से शुरुआत करते हैं। सूर्योदय होगा छः बज के अट्ठावन मिनट पर, सूर्यास्त होगा पाँच बज के तेईस मिनट पर। तिथि है शुक्ल पक्ष त्रयोदशी, नक्षत्र अश्विनी, वार सोमवार, चंद्र राशि मेष, अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से लेकर बारह बज के इकतीस मिनट पी एम तक। राहु काल आठ बज के सोलह मिनट ए एम से नौ बज के चौंतीस मिनट ए एम तक। आज आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ। आज आप अपने परिवार के साथ बढ़िया वक्त बिताएँगे, कहीं घूमना फिरना होगा, आपकी आर्थिक स्थिति बढ़िया रहेगी, परिवार के लोग आपसे पसंद रहेंगे, आप अपनी वाणी से सभी का दिल जीत लेंगे। बाहर के कार्यक्रमों को रद्द करके परिवार वालों के साथ वक्त बिताएँगे। आपकी दाहिनी आंख में कोई समस्या आ सकती है, आमदनी के विभिन्न रास्ते खुलेंगे, पारिवारिक कार्यों पर जीवन साथी का साथ मिलेगा। आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आ रहा है आज का दिन। पारिवारिक गतिविधियों में आपका योगदान काफ़ी रहेगा, परिवार के प्रति आप कर्तव्यनिष्ठ रहेंगे, गलतफहमियां रिश्तों में ना उत्पन्न होने दें। प्रेम संबंध में जो भी लोग हैं उनका दिन ठीक रहेगा। आज आपका दिन कहीं ना कहीं अच्छा ही बीतता हुआ दिखाई देगा। आज का दिन अपव्यय और उदासी को दिखा रहा है। प्रत्येक क्षेत्र में आपको निराशाजनक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं, इसलिए धैर्य धारण करें। समस्याएं बढ़ सकती हैं, समस्याओं को कम करने की कोशिश करें। यात्रा ठीक प्रकार से करें। प्रेमी प्रेमिका को एक दूसरे का साथ और आनंद प्राप्त होगा। आज सुबह की शुरुआत बहुत अच्छी होगी, लेकिन धीरे धीरे आपके खर्चे बढ़ेंगे, थोड़ी टेंशन बढ़ेगी। घर में कुछ चीज़ों को ज़रूरी लाना होगा और जल्दी लाना होगा, इसलिए आपको ऑनलाइन शॉपिंग करनी पड़ सकती है, खर्चे फिर बढ़ेंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मजबूत करने की कोशिश करिएगा। अपने प्रियतम के साथ आपको बातचीत करनी चाहिए और वैवाहिक जीवन में भी कोई तनाव है तो वहाँ पर भी बातचीत से ही रिश्ते सुधरेंगे। आज का दिन निवेश करने के लिए विशेष रूप में मुश्किल घड़ी में आज का किया हुआ निवेश आपके काम आएगा। आपकी वाणी मधुर रहेगी, लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। कुछ लोग आपके घर मेहमान बनकर आ सकते हैं, उनका स्वागत करें, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। आज अथक परिश्रम करने से बचें क्योंकि स्वास्थ्य गड़बड़ हो सकता है। आज आपको कोई महत्वपूर्ण समाचार मिल सकता है। किसी अनजान व्यक्ति से संपर्क न बढ़ाएं। संतान की तरफ से आपको ध्यान देना होगा। शादीशुदा जीवन में मधुरता बनी रहेगी, ध्यान रखिएगा। जितना मीठा बोलेंगे उतने रिश्ते निभेंगे। सप्ताह का बेहतर दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को आज निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे। यह समय सट्टेबाजी में निवेश करने के लिए शुभ है। आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर आपके लिए दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लिए जाएं तो और भी बेहतर रहेगा। आज का दिन आपकी अच्छी शुरुआत होने वाली है। गलत आदमी से उलझना ठीक नहीं होगा। जीवन साथी आपके साथ रहेगा और आप जब तक जीवन साथी का साथ रहेगा कोई आपका गलत फ़ायदा नहीं उठा पाएगा। आपको प्रेमी प्रेमिका को महंगा गिफ्ट देना पड़ सकता है। दिन ठीक है, थोड़े खर्चे संभल कर करिएगा। किसी धार्मिक गतिविधि में शामिल होंगे। बच्चों का साथ और सहयोग आपके हृदय की प्रसन्नता को बढ़ा देगा। बच्चों की पढ़ाई लिखाई ठीक रहेगी लेकिन बहुत अच्छी नहीं रहेगी। आपके प्रेम संबंध के लिए दिन सौभाग्यदायक है। आप जीवन साथी के प्रति लगाव को महसूस करेंगे। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। नया व्यापार शुरू करने के लिए दिन ठीक है। आज कोई, आज, आज कोई आपके धैर्य को आजमाने की कोशिश करेगा तो आप बिल्कुल शांत रहिएगा। शांत रहने की ज़रूरत है। घर के आसपास किसी सामाजिक समारोह में आपकी भागीदारी होगी। महिलाएं सुंदर निखरने के लिए आज कुछ ब्यूटी पार्लर में पैसा खर्च कर सकती है। आज भविष्य में जीवन साथी के साथ आप आज भविष्य में यानी कि आज आप कोई भविष्य यानी कि कल परसों नरसों एक महीने दो महीने बाद की टिकटें बुक करा लें तीर्थ यात्रा की, और कोई वादा भी आप लोग कर सकते हैं कि हम दो महीने बाद ये पूरा करेंगे, ऐसा करेंगे, या कोई मन्नत मांग सकते हैं। प्रेम जीवन जीने वालों को अच्छे नतीजे मिलेंगे, यानी प्रेमी प्रेमिका के लिए ठीक रहेगा। आपका दिन अच्छा है। आज थोड़ा सा उदास महसूस कर सकते हैं। काम में रुकावटें आएंगी। गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें। सट्टेबाजी में धन का निवेश किया जा सकता है। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। आज का दिन आपके प्रेम संबंधों के लिए अशुभ रहेगा। आपकी कमर के निचले हिस्से में तकलीफ हो सकती है। अपनी भाषा का संतुलन बना के रखें, अन्यथा आपको अनावश्यक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आज हीन भावना में आकर आप किसी को कुछ उल्टा सीधा कह सकते हैं। अपनी गलती को स्वीकार करें। आज आपकी कोई झूठी तारीफ कर सकता है। काम में कोई, कोई काम मन मुताबिक पूरा होने से जीवन साथी आपसे खुश रहेगा। आप सिंगल हैं तो खुद को, अगर आप सिंगल हैं और शादी करना चाहते हैं तो शर्माएं नहीं, घर वालों से बात करें, वो लोग आपके लिए वर ढूंढना शुरू करेंगे, वर या वधू। अविवाहित लोगों को विवाह का प्रस्ताव प्राप्त होगा। प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर प्राप्त होगा। किसी नए साझेदारी से व्यापारिक प्रस्ताव की प्राप्ति होगी। कोर्ट कचहरी के मामले शुभ रहेंगे। जीवन साथी से संबंध अच्छा रहेगा। ससुराल पक्ष की तरफ से आर्थिक लाभ हो सकता है। आपके बच्चे साहसी होंगे। विद्यार्थियों को बहुत अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें। आज भाग्य की बदौलत कुछ ऐसा प्राप्त हो जाएगा जिससे आपके घर का माहौल खुशनुमा हो जाएगा। महिलाएं अपने सभी कामों में रुचि लेंगी, चाहे वो घरेलू हो या कामकाजी हो। आज आप अच्छा महसूस करेंगे। स्वास्थ्य ढीला रहेगा। आपको छुपे हुए शत्रुओं से सावधान रहना होगा। अपने मन की बात, अपने कार्य की रणनीति किसी से शेयर नहीं करनी है। धन उधार लेना नहीं है, देना नहीं है, वरना वापस करने में मुश्किलें आ सकती हैं। आज सफलता आपको प्राप्त होगी, लेकिन मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। अनावश्यक वाद विवाद से बचें। विपक्षी लोग आपको निशाना बना सकते हैं।
आज का दिन परिवार को लेकर कुछ आपको बातें सुनने को पड़ सकती हैं, कुछ रिश्तेदार या रिश्तेदार आपसे नाराज़ हो सकते हैं। जीवन साथी का सुख और सहयोग आपको प्राप्त होगा। अप्रत्याशित लोगों से मुलाकात हो सकती है और आज कुछ ऐसे काम भी हो जाएंगे जिससे आपको भ्रम पैदा हो जाएगा कि ये कार्य करने चाहिए या नहीं करने चाहिए। आज आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी होगी। विद्यार्थी अध्ययन में रुचि लेंगे। प्रेमी युगल जोड़ों के लिए दिन सौभाग्य का है। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। नौकरी में है तो आपका दिन सामान्य रहेगा। यदि आप सट्टेबाजी शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। स्वयं को ऊर्जावान महसूस करेंगे। आज का दिन मिश्रित फल देने वाला होगा। आपके बच्चों की मानसिक दशा को लेकर सजग रहें। सामाजिक और व्यवहारिक ज्ञान देना भी जरूरी है। पुराने प्यार के प्यार फिर से जीवित हो सकता है। पुराने रिश्ते में फिर से जान पड़ सकती है। रोमांस शुरू हो सकता है। विवाहित जीवन में खुशहाली बनी रहेगी। दिन ठीक है। आपको आपकी माता जी का साथ और सहयोग प्राप्त होगा। यदि आप संपत्ति खरीदना चाहते हैं तो दिन ठीक है। घरेलू चीज़ों पर पैसा खर्च हो सकता है। परिवार वालों के साथ पिकनिक करने जा सकते हैं या पार्टी वगैरह कर सकते हैं। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। जीवन साथी से रिश्ते मधुर बने रहेंगे। घर में कुछ अतिरिक्त कार्य निर्माण, गृह सज्जा या घर में कुछ बदलाव पर आपका पैसा खर्च हो सकता है। पारिवारिक उत्सव में भी आप लोग शामिल हो सकते हैं। आज का दिन परोपकार के कार्यों में व्यतीत होगा। पुरानी नकारात्मक बातें आपके वर्तमान को ख़राब कर सकती है, तो पुरानी बातों पर दिमाग मत लगाइए। आप शादीशुदा हैं तो जीवन साथी से संबंध मजबूत होगी। आज किसी को भी लेन देन से पहले आपको पहले से विचार कर लेना चाहिए कि देना है कि नहीं देना है, लेना है कि नहीं लेना है। आज आपका शुभ रंग जो है वो नीला रंग रहेगा। नीला रंग, हल्का नीला पहनेंगे तो लाभ रहेगा। आज आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर लेंगे। कड़ी मेहनत होगी। आपका कोई नया मित्र बन सकता है। पड़ोसियों से आपके संबंधों में सुधार होगा। संभव है कि किसी नज़दीकी रिश्तेदार के घर जा सकते हैं। स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिएगा। बाहरी भोजन से बचिएगा। पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है। आज भाग्य आपकी साथ रहेगा। लोग आपकी मदद करेंगे। आपके प्रेम जीवन जो है वो अच्छा रहेगा। हाँ, आज आप जो लोग किसी को ताने मारते हैं या किसी को ऊंच नीच की बातें करते हैं, उल्टी सीधी बातें करते हैं, यानी जो मुंहफट लोग होते हैं, उनको सावधान रहना होगा, वरना रिश्ते भी बिगड़ सकते हैं। पढ़ाई लिखाई बच्चों की ठीक रहेगी। आज का दिन तनाव और भरा रहेगा। छोटे भाई बहन का साथ और सहयोग आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। आप अपनी हिम्मत से जो भी निर्णय लेंगे उसकी सफलता के लिए खूब मेहनत करेंगे। धैर्य बनाए रखिए, अपने कार्य को चालू रखें। पैसा कड़ी मेहनत से प्राप्त होगा। जीवन साथी से संबंध मधुर बने रहेंगे। आपके बच्चे श्रेष्ठ परिणाम देंगे। आज के दिन आपकी इच्छाएं पूरी होगी। यदि किसी मुद्दे के बारे में आप निर्णय नहीं ले पा रहे हैं तो बड़ों की सलाह लेने से संकोच न करें। वैवाहिक जीवन में खुशियों की बरसात आ सकती है। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों को अपने रिश्तों में रोमांस के सहारे आगे बढ़ेंगे। दिन ठीक है, जितना हो सके उतना सफ़ेद रंग का प्रयोग करें, बढ़िया रहेगा। माँ लक्ष्मी को या भगवान शिव को, माँ पार्वती को सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाएं और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें।
हनुमान जी की उपासना और शिव जी की उपासना से बिगड़े काम बन जाएंगे। और सुख और समृद्धि के लिए एक आम इंसान को क्या करना चाहिए? सुख समृद्धि के लिए एक इंसान को हर या किसी भी दिन शनिवार को करेंगे तो खास रहेगा, या किसी भी दिन भगवान के मंदिर में जाकर पांच साबुत बादाम चढ़ाने चाहिए। इससे आपके कई प्रकार के कष्ट दूर हो जाएंगे। अगर आप भी अपनी कुंडली बनवाना चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। हरिओम, नमस्कार।